हेलो दोस्तों, welcome everyone to dearmitroo। दोस्तों आज का हमारा टॉपिक जो है वो water capital और वाटर स्टॉक, आज हम ये जानेंगे। water capital और वाटर स्टॉक जो है ये हमारा TYBCOM का बिजनेस एडमिनिस्ट्रेशन का एक टॉपिक है। प्लस हमारी कॉम्पिटिटिव एग्जाम में भी इसके रिलेटेड कुछ क्वेश्चंस आते हैं, एनटीए नेट के एग्जाम में भी हम लोग को इसके रिलेटेड क्वेश्चंस आते हैं, तो उनके लिए भी ये वीडियो जो है वो यूजफुल होगा। ओके दोस्तों, पहले तो हम ये देखेंगे कि water capital या वाटर स्टॉक क्या होता है। water capital की दोस्तों दो डेफिनेशन है। सबसे पहला हम लोग का रहता है realisable value of the asset is smaller than the book value of the company. ठीक है, रियलाइजेबल वैल्यू दोस्तों क्या होता है, तो अगर हम असेट्स बेचने जाते हैं तो वो कितने में बेचा जा रहा है, तो वो हम लोग की क्या रहती है, रियलाइजेबल वैल्यू। ठीक है, और दूसरी जगह पे हमारा है book value of the company, यानी कितने में हम लोग ने खरीदा, हमारे बैलेंस शीट में उसकी प्राइस कितनी है वो हम लोग देखते हैं। तो अगर कोई भी असेट्स की रियलाइजेबल वैल्यू कम रहती है उससे बुक वैल्यू से, तो वहाँ पे जो स्टॉक का डिफरेंस होता है वो हम लोग का क्या रहता है, water capital या वाटर स्टॉक। ठीक है, फॉर एग्जाम्पल आपने कोई मशीनरी खरीदी है 5 लाख की, आप उसको रियलाइज करना चाहते हो या उसको बेचना चाहते हो, तो आपको बेचने की कीमत जो है वो 5 लाख या उससे ज़्यादा नहीं मिल रही, उससे कम मिल रही है, यानी समझो 3 लाख में या 2,50,000 में। तो जो भी आपका डिफरेंस है, जैसे कि 5 लाख की मशीन बेची जा रही है 3 लाख में, तो डिफरेंस हमारा 2 लाख का हो रहा है, यानी नुकसान हम लोग का 2 लाख का हो रहा है। वो 2 लाख हम लोग का क्या हो जाएगा दोस्तों, water capital. ठीक है, ये इसका पहला डेफिनेशन हो गया। और दूसरा डेफिनेशन क्या रहता है, तो अगर शेयर कैपिटल जो है वो इश्यू किया है वो ज़्यादा है उसके असेट से, तो वो हम लोग का क्या रहता है, water capital. जैसे सेम एग्जांपल, कंपनी ने शेयर इश्यू किया है 5 लाख का। शेयर मतलब कौन होता है दोस्तों, ओनर ऑफ द कंपनी, है ना। मैंने इसका डेफिनेशन ऑलरेडी बताया कि शेयर कैपिटल कौन रहता है, कंपनी का ओनर रहता है। तो बाहर के लोगों से यानी शेयर होल्डर से कंपनी ने इश्यू किया 5 लाख, लेकिन वहाँ से बिजनेस परचेस किया है सिर्फ 3 लाख का, तो डिफरेंस हम लोग का जो 2 लाख का हो रहा है वो हम लोग का क्या हो रहा है, water capital. ठीक है, तो water capital और वाटर स्टॉक जो है वो अच्छा रहता है कि बुरा रहता है, डेफिनेटली हम लोग को डेफिनेशन से पता चल रहा है जो water capital है वो क्या है, वेस्टलेस स्टॉक है, मतलब हम लोग को नुकसान वाला स्टॉक का पैसा मिल रहा है, तो वो हम लोग के लिए क्या हो जा रहा है, डिसएडवांटेज। तो कंपनी को जब भी water capital उनके हाथ में रहता है तो उनको उससे निकलने की कोशिश करनी चाहिए, यानी उनको ये कोशिश करनी है कि ज़्यादा नुकसान ना हो। जी, अब हम लोग देखेंगे reason for water capital. Water capital की रीज़न क्या क्या है। सबसे पहला रीज़न दिया हुआ है इन्वेस्टमेंट इन इंटेंजिबल असेट।
दोस्तों, इस कंपनी जब भी सेटअप होती है तो उस टाइम पे कंपनी ये चाहती है कि उनकी मार्केट में इज्जत बढ़े, उनका प्रोडक्ट ज़्यादा से ज़्यादा मार्केट में सोल्ड हो। तो उसके लिए उन लोग क्या करते हैं, तो इंटेंजिबल एसेट्स में इन्वेस्ट करते हैं। इंटेंजिबल एसेट आप सभी को पता है क्या क्या रहता है, गुडविल, पेटेंट, ये सारे एसेट्स जो रहते हैं वो इंटेंजिबल एसेट रहते हैं, ठीक है, जिसको हम लोग छू नहीं सकते। तो इनके अंदर हम लोग इन्वेस्टमेंट करते हैं, लेकिन ये इन्वेस्टमेंट जो है बहुत सोच समझ के करना पड़ता है। जैसे कि अगर कंपनी ने पेटेंट में इन्वेस्टमेंट कर दी, पैसे लगा दिए, लेकिन उनके हिसाब से पेटेंट की वजह से उनकी मार्केट में वैल्यू बढ़नी चाहिए थी, लेकिन वो बढ़ना बढ़ने की जगह पे वो क्या हो रही है, डिक्रीज होने लग जा रही है, यानी कंपनी का स्टॉक कोई खरीद नहीं रहा। तो उन्होंने जो पेटेंट में पैसे लगाए वो क्या हो जाएंगे, वर्थलेस हो जाएंगे। तो डेफिनेटली तुम्हारा पैसा क्या हो जाएगा, water capital हो जाएगा, ठीक है। सेकंड, अगर कंपनी ने प्रमोटर्स को ज़रूरत से ज़्यादा पैसे दे दिए, प्रमोटर्स कौन होते हैं दोस्तों, तो जो लोगों को हमारी कंपनी की तरफ अट्रैक्ट करते हैं, मिड पर्सन रहते हैं, जो लोगों को हमारे इक्विटी शेयर्स खरीदने के लिए रिक्वेस्ट करते हैं या उनको खींच के लेके आते हैं कुछ एडवर्टाइज वगैरह करके। लेकिन अगर प्रमोटर ज़रूरत से ज़्यादा पैसे मांग रहे हैं और कंपनी उनको दे भी रही है बिना कुछ सोचे समझे, तो जो भी एडिशनल पैसे रहते हैं वो प्रमोटर्स के हाथ में चले जाते हैं और अगर हम लोग को उसके हिसाब से पैसे नहीं मिले तो हम लोग को लॉस होने लग जाएगा और वही लॉस हम लोग का क्या हो जाएगा, water stock या water capital, ठीक है। थर्ड पॉइंट हम लोग को दिया हुआ है, if a company purchase any existing business by paying higher than the reasonable price. अगर कंपनी ने कोई ऑलरेडी सेटअप बिजनेस है, उस बिजनेस को खरीदा लेकिन रीजनेबल प्राइस से ज़्यादा में खरीदा है, तो जो भी हम लोग का एडिशनल अमाउंट जा रहा है वो हम लोग का क्या हो जा रहा है, water capital, ठीक है। फोर्थ पॉइंट दिया हुआ है, कंपनी ने बिन वजह के एडवर्टाइजमेंट के ऊपर ज़्यादा खर्चा कर दिया, जिससे उनको ऐसा लग रहा है कि एडवर्टाइज ज़्यादा कर दिया तो उनका स्टॉक ज़्यादा बेचा जाएगा, बल्कि ऐसा कोई सिचुएशन आता नहीं, उल्टा होने लग गया, ऑपोजिट होने लगा, स्टॉक बेचने की जगह पे स्टॉक अभी कंपनी के अंदर ही रहने लग गया, तो वो जो उन लोग का लॉस हो रहा है वो हम लोग का क्या हो जा रहा है, water capital. तो आपको ये सबसे पता चल गया कि नुकसान जब भी कंपनी का होता है तो वो नुकसान को जो झेला जाता है वो हमारा होता है water capital या water stock, ठीक है। अब इसका इफेक्ट क्या है, तो water capital reduce earning per share. अब water capital की वजह से अर्निंग पर शेयर कम होता है, डेफिनेटली हमारी कंपनी की वैल्यू अगर कम हो रही है तो हमारी कंपनी के शेयर्स की वैल्यू भी क्या हो जाएगी, कम हो जाएगी, और इसकी वजह से कौन सी सिचुएशन आएगी, ओवर कैपिटलाइजेशन की। लेकिन इससे बचने का एक तरीका है, अगर मैनेजमेंट अच्छा खासा हो तो वो इसका फ़ायदा उठा के उसकी कंपनी को वो ग्रोथ करवा सकता है, यानी लॉस होता है, हर कंपनी को नुकसान होता है, ठीक है, कोई भी कंपनी ऐसी नहीं जो कंटिन्यूस प्रॉफिट कमाती है, लॉस होता है तो मैनेजमेंट स्किल्ड होना चाहिए कि जो भी लॉस हुआ है उस लॉस को वो सफ़र करके उसको फेस करके आगे बढ़े और उसके साथ साथ जो भी नुकसान हुआ है वो नुकसान को कवर अप करे, ठीक है। ये एक काम कौन कर सकता है, सिर्फ और सिर्फ मैनेजमेंट।
फिर इसके रेमेडीज़ क्या है, डेफिनेटली हमको ये पता चल गया पूरे ऊपर के डेफिनेशन से कि water capital जो है वो हार्मफुल है। तो इसकी रेमेडी सिर्फ इतनी है, remedy for water capital is to reduce the share price sufficiently so that water can be remove from the capital. जो भी शेयर प्राइस है, जो भी शेयर अगर हम दस रुपये का शेयर बेच रहे तो उसको पाँच रुपये में कर दो, यानी हमारे पैसे की वैल्यू जो है वो कम हो जाएगी कुछ टाइम तक, और उसमें से जो एडिशनल वाटर है वो निकल जाएगा, यानी जो ऑलरेडी लॉस हो रहा है वो निकल जाएगा। निकलने के बाद जब हम लोग को प्रॉफिट होने लगे, कंपनी वापस अपने पोजीशन पे आ जाए, तो उस टाइम पे वापस शेयर की प्राइस बढ़ा दो, कोई दिक्कत नहीं। लेकिन नुकसान के टाइम पे उनको सिर्फ यही एक मार्ग है कि जो शेयर कैपिटल है उसकी वैल्यू क्या करनी है, कम करनी है, जिससे वो सफ़र कर सके और उनके बाद वो सेटल हो सके। तो दोस्तों ये हमारा हो गया water capital का पूरा डेफिनेशन। होपफुली आपको पूरा वीडियो समझ आया होगा। समझ आया तो प्लीज़ अपने दोस्तों के साथ शेयर करना और dearmitroo को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।